अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. आज मैं अपने चैनल में बना रही हूँ बीफ हलीम की रेसिपी। तो उसके लिए सबसे पहले हम दालों को भिगो के रख देंगे क्योंकि इसे भीगने में टाइम लगता है। उसके लिए जो मैं यहाँ पे दालें यूज़ कर रही हूँ, एक प्याली मूंग की दाल, एक प्याली मसरा की दाल, एक प्याली माश की दाल और एक प्याली चनों की दाल। इन्हें मैं अच्छे से भिगो के रख दूँगी तकरीबन 1 घंटे के लिए। ये एक पाव दालें हैं सारी। दालें जब तक हमारी भीग के तैयार होती हैं तब तक हम गोश्त तैयार कर लेते हैं। गोश्त को गलाने के लिए सबसे पहले मैं आधा किलो गोश्त में एक गिलास पानी और 1 टेबलस्पून नमक यूज़ करूँगी। जब हमारा गोश्त अच्छी तरह गल जाएगा तो इसे भूनने के लिए जो हमें इसमें मसाले चाहिए, 1.5 टेबलस्पून सुरख मिर्च पाउडर, फुल टेबलस्पून नमक, 1.5 टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक मग कुकिंग ऑयल और हलीम मसाला पूरा एक पैक। गोश्त को गलाने के लिए कढ़ाई में सबसे पहले मैं गोश्त ऐड करूँगी, साथ ही मैं इसके अंदर एक गिलास पानी ऐड कर दूँगी और नमक। ये सब चीज़ें ऐड करने के बाद इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसे आधे घंटे के लिए कवर करके रख दूँगी मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह, ताकि ये गोश्त हमारा गल जाए। मीडियम फ्लेम पे इसे मैंने आधे घंटे के लिए कवर करके रख दिया था। पानी भी इसका तकरीबन खुश्क हो गया है और गोश्त भी हमारा गल के तैयार है। इसके नीचे मैं फ्लेम बंद कर दूँगी और इसके रेशे मैं अलग अलग कर लूँगी इसको अच्छे से ठंडा करके। गोश्त जब तक हमारा ठंडा होगा तब तक हम दालों को गलने के लिए रख देते हैं। 3 लीटर पानी मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया है पतीली में। दालें मैंने 1 घंटे के लिए भिगो के रख दी थी, भीग के ये तैयार हैं। एक पाव मैं इसमें दलिया यूज़ कर रही हूँ। इसे फ़ौरन से धो के हम पानी में ऐड कर देंगे और 1 टीस्पून इसमें नमक ऐड होगा। पानी हमारा बॉयल होना शुरू हो गया है। इसके अंदर सबसे पहले मैं नमक ऐड करूँगी। नमक ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और साथ ही मैं इसके अंदर अब सारी भीगी हुई दालें ऐड कर लूँगी और दालें ऐड करके इसे हम अच्छे से मिक्स भी कर लेंगे। अच्छे से दालों को मैंने मिक्स कर लिया। दलिए को मैंने धो लिया था, अब मैं दलिया को पानी में ऐड कर दूँगी। दलिया ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब इन दोनों चीज़ों को अच्छे से गलने के लिए मैं बिल्कुल लो फ्लेम करके कवर करके रख दूँगी। 1 घंटे के लिए मैंने दालों को गलने के लिए रख दिया था।
दालें हमारी तकरीबन गल चुकी हैं। अब हम इसे अच्छे से घोट लेंगे। दालें हमारी गल के अच्छे से तैयार हैं। अब हम गोश्त को भून लेंगे। उसके लिए सबसे पहले मैं पतीली में ऑयल ऐड करूँगी। इसके नीचे मैंने फ्लेम ऑन कर दिया है, मीडियम फ्लेम। बीफ के रेशे मैंने अलग अलग कर लिए थे। अब मैं इस ऑयल के अंदर ऐड कर दूँगी और इसे अच्छे से मिक्सअप कर लूँगी। फ्लेम इसके नीचे मैंने हाई कर दिया है। दालों को हमने अच्छे से घोट लिया था। अब गोश्त को भी हम थोड़ा सा घोट लेंगे। अच्छे से इसे मैंने घोट लिया है। अब मैं इसके अंदर स्पाइसेस ऐड कर दूँगी ये सारे, और इसे मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद इसके अंदर हलीम मसाला पैकेट पूरा ऐड कर दूँगी मैं। गोश्त हमारा अच्छे से भुन के तैयार है। अब हम इसके नीचे फ्लेम बंद कर देंगे और ये सारा गोश्त हम दाल के अंदर ऐड कर देंगे। दालों को मैंने अच्छे से घोट लिया था। अब हम इसके अंदर गोश्त ऐड कर देंगे और गोश्त ऐड करने के बाद मज़ीद अब हम इसे घोट लेंगे। Beef Haleem हमारा बनके तैयार है। इसे मैंने प्लेट में निकाल लिया है। इसे गार्निश करने के लिए जो हमें अब चीज़ें चाहिए, हरा धनिया, अदरक, हरी मिर्च और प्याज। सबसे पहले मैं हलीम पे अनियन रिंग्स ऐड करूँगी। अनियन रिंग्स के बाद हम इस पे ग्रीन चिली ऐड करेंगे। ग्रीन चिलीज़ ऐड करने के बाद अब हम इसके ऊपर जिंजर ऐड करेंगे। इसके अलावा आपको गार्निश करने के लिए जो चीज़ें पसंद हो वो आप ऐड कर सकते हैं। और इसके मिड में अब हम कोरिएंडर लीव्स ऐड कर देंगे।
उसके बाद मैंने कुकिंग ऑयल के अंदर मिर्चें ऐड करके, सुरख मिर्च ऐड करके रेड ऑयल रेडी किया है, वो इसके ऊपर ऐड कर देंगे। और थोड़ा सा इसके ऊपर हॉट स्पाइस ऐड करेंगे। मज़ेदार Beef Haleem की रेसिपी बनके तैयार है। आप इसे ट्राई करें, I hope आपको बहुत पसंद आएगी। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ और अपने रिलेटिव्स के साथ। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अल्लाह हाफिज़।